नमस्कार दोस्तों, study with happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, UPPSC ने आज जारी किया है RO ARO से रिलेटेड एक नोटिस, जिस पे हम आज के वीडियो में चर्चा करेंगे। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि government job से रिलेटेड अपडेट्स आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहे। दोस्तों, आपको पता है कि अभी हाल ही में Uttar Pradesh अपर पीसीएस का रिजल्ट आउट हुआ। वहाँ पर कुछ ऐसे भी अभ्यर्थी हो सकते हैं जिन्होंने RO ARO 2016 के लिए भी आवेदन कर रखा होगा, या फिर मान लीजिए कुछ अभ्यर्थी ऐसे होंगे जिनका कहीं और सिलेक्शन हो गया होगा। तो ऐसे में क्या करा है आयोग ने कि एक सुविधा स्टार्ट की है कि आप इस पर ईमेल करके अपना जो कैंडिडेचर है, आप आपने जो भरा है फॉर्म, उसे निरस्त करवा सकते हैं कि आप मुझे इस नौकरी की आवश्यकता नहीं है। अब मान लीजिए कोई पीसीएस बन गया, पीसीएस अफसर, वो RO ARO क्यों बनना चाहेगा? तो ये सुविधा स्टार्ट की है। इससे ये होगा कि जो RO ARO के जो नीचे वाले अभ्यर्थी होंगे जिनके मेरिट में थोड़े से नंबर कम होंगे, उनके भी सेलेक्ट होने के जो चांस हैं वो बढ़ जाएंगे। ठीक है दोस्तों, और रही बात नई भर्ती की RO ARO 2021 वाली, तो उसका विज्ञापन भी जल्द ही जारी होगा। एग्ज़ाम डेट तो आपको ऑलरेडी पता ही लग चुकी है, तो आप उसी हिसाब से तैयारी करते रहिए। जल्द मिलेंगे दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।